माराजधनी भोपाल से बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं जहां पर पी डबलूडी के चीफ इंजीनियर सीपी अगरवाल हटाए गए हैं तदकाल प्रभावसिस चीफ इंजीनियर को हटा दिया गया है क्वालियर की निर्मा ठेका कम्पटी ने इसकी शुकायत की थी मुख सचुव इकबाल सिंग ने फटकार लगाई थी बैठक में गलच जानकारी देने पर फटकार लगाई थी सीम शिवराज ने इस पर नाराजगी जाहिर की थी अब कर करवाई करते हुए पी डबलूडी के चीफ इंजीनियर सीपी अगरवाल को हटा दिया गया है अधिक जानकारी के लिए हम बात्चित करेंगे विशे संबादाता जुगल से जुगल शिकायत मिलने पर कारवाई हुई जानकारी मिली है कि जो प्रमुक अभियंता से इंजीनियर सीपी अगरवाल को शेनिवार को हटा दिया गया है जासर गवालियर के एक निर्मान ठेका कमपनी थी जिन्होंने इनकी प्रमुक अभियंता अगरवाल के शिकायत की थी जानकारी ये मिली है कि जो निर्मान कमपन राजलक्स में कर्स्ट्रक्शन ने ठेका लिया था और उसे ठेके को 37% बिलो रेट पर हासिल किया था लेकिन आरोप मी लग रहा है कि अगरवाल ने इसमें पेच लगा जिसने जिसकायत मुक्यमंति तक पहुची और मुक्यमंति श्वरा सिंग चोहान नाराज की जदाई है औ उसके राद इकबाल इसिंग वैससा प्रचनकरम पे नाराज कि जताई है और यह जानकार ही मिल रही ह vaccin काई मार तो इसका प्रभार्वार देनकार ने कोशिश की है कि निर्मान कारिव में किसरे पघार के लापरवाई बर्सरचार या लेट लटकी सी बर्दाक्ष नहीं की जाएगी जो नियामनुसार काम कर रहे हैं या खेकेदार जो नियामनुसार सरकार की मन्शा के अनुरूप काम कर रहे हैं उनको किसी भी तरीके से परिशाम नहीं किया जागा या एक तरह से जो सरकारी महक्मा जुलाल सित साही या हम कहें कि बेजबरन ठीकेदारों पर दवा बनाते हैं उससे एक तरह से मेसेज देने कोशिच की गई है कि काम जो भी ठीक करेगा उसको पर सरकारी अधिकारी करमचारी परशान नहीं करेंगे ठीक है जुकल आपका बहुत शुक्रिया तमाम बातचीत के लिए तो सरकार ने साफ संदेश देने की कोशिश यहां पर की है कि निर्मान कार्य में लापरवाही नहीं बढ़ती जाएगी गवालियर की निर्मार ठीका कंपनी ने शिकायत की थी दब्लूडी के चीफ इंजीनर की और उस शिकायत पर कारवाई करते हुए जो पीसी बारसकर को अतरिक्त प्रभाव सौप दिया क्या है सियम शिवराज ने इस पर नाराजगी जाहर की थी जिस पर अपकारवाई हुई है